Brought to you by Agilis Diagnostics उनका पलायन चुरू हो गया है वो भारत वापस आ रहे हैं ये तमाम चीजे जारी हो गई है इसी बीच बांगलदेश में जो ज्यादतर भारत के चात्र है वो मेडिकल की पढ़ाई कर रहे है और वहाँ पर जो हालात है वो स्थिर नहीं है जिसके चलते उन्हें यहाँ पर भ जादा खराब होता और नजर आ रहा है भारत और तक्षिन एशिया की सबसे बड़ी लैंड पोर्ट पेट्रापॉल पर व्यापारिक गतिवीद्या लगबग ठप हो चुकी है इस दौरान यहाँ पर भारतिया व्यापारिक संगठन और क्लेरिंग वा फॉर्वर्डिंग ए कि पूर राशपती डॉनल्ड ट्रम्प पर जो हमला हुआ था उसके बाद अब सीक्रेट सर्विस की डिरेक्टर ने स्टीफा दे दिया है उन्होंने पहले पूरी जिम्मेदारी अपनी उपर ली है और उसके बाद उन्होंने स्टीफा दिया है बताया जा रहा है कि उन्होंने बहुत देर कर दी उन्हें कम से कम एक हफते पहले ऐसा कर लेना चाहिए था यानि कि स्टीफा दे देना चाहिए था मुझे देखकर खुशी हुई कि उन्होंने रिपब्लिकन और डेमोक्रेट दोनों की अपील पर ध्यान दिया इसके बाद उन्होंने आगे कहा कि हमें सीक्रिट सर्विस में अमेरिकी लोगों के विश्वास और भरुसे को फिर से बनाना होगा यानि कि रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से डिरेक्टर पर दबाव बनाया जा रहा था क्योंकि भारी चूक इस सेक्योर्टी में देखी गई है जहाँ पर डॉनलर्ट ट्रम्प पर गोली चलती है और वो कान को छूकर निकल जाती है इसलिए काफी जादा सवाल सीक्रिट सर्विस पर उठाय जा रहे थे जिसके बाद जिमिदारी लेते हुए अब सीक्रिट सर्विस की डायर्टर किंबर्ली चीटल ने स्तीफा दे दिया है और अगली खबर पाकिस्तान से सामने आई है जहां पर PTI के आफिस को सील कर दिया गया है पहले उस पर चापा मारा गया उसके बाद उसे सील किया गया रिपोर्ट के मुताबिक कई लोगों को भी वहां से गिरफतार किया गया है और ये भी बताया गया है कि महिलाओं को भी जबरदस्ती गिरफतार किया गया है उनके साथ अच्छा व्यवार नहीं किया गया है इसके अलावा कई कारेकरताओं को गिरफ्तार किया गया इनमें PTI के सूछना सचिव रौफ हसन भी शामिल है पार्टी अध्यक्ष गोहर खान ने कुछ दिन पहले सुरक्षा बलो पर आरोप लगाया था कि उन्होंने पिछले दो महीनों में पार्टी के सौ बड़े नेताओं को अगवा किया है इसके अलावा पुलिस महिला कारेकरता को जबरदस्ती गाडियों में बठा कर अपने साथ ले गए ये कारेवाई ऐसे समय में की गई है जब जेल में बंद इमरान खान ने एक हफ़ते पहले कहा था कि उनकी पार्टी देश भर में प्रदान मंतरी शेहबाज शरीफ के खिलाव व्यापक प्रदशन करेगी यानि कि इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इनसाफ के ओफिस पर छापा मारा गया उसके बाद वहाँ से कई लोगों को भी गिरफतार किया गया और फिर इस पूरे ओफिस को सील कर दिया गया है और अगली खबर इस्राइल और हमास की जंग लगतार जारी है इसी बीच गाजा में इस्राइली सेना की तरफ से हवाई हमले किये गए हैं रिफ्यूजी कैम्प पर ये हमला किया गया है जिसमें कई बच्चे भी शामिल थे और 15 लोगों की मारे जानी की खबर सामने आई है चारो तरफ अफरा तफरी का महौल है रिफ्यूजी कैम्प को निशाना बनाना इस पर काफी ज़ादा सवाल उठ रहे हैं इसके अलावे इसमें जादे तर महिला है और मासूम बच्चे शामिल है हमले के बाद चारो तरफ अफरा तफरी है जानकारी के मुताबिक इसराइली सेना ने पहले मध्या गाजा के बुरिज रिफ्यूजी कैम्प को निशाना बनाया है जहां जमकर बंबारी की गई इसमें नौ लोगों की मौत हुई इनमें दो महिलाए और दो बच्चे भी मारे गए सबी के शवों को दीर अलवा बला लाया गया जहां से उन्हें सुपूर्दे खाक कर दिया गया इस हमले में कई लोग घायल भी हुए हैं दूसरे हवाई हमले में इस्राइली सेना ने दक्षुनी गाजा के खान यूनिस को निशाना बनाया है यहां हुई हवाई हमले में कम से कम 6 लोग मारे गए हैं जिनमें महिलाए और बच्चे शामिल हैं लगातार यही रिपोर्ट बताई जा रहे हैं क्योंकि हमास के आतंकी ऐसे रिफ्यूजी कैम्प के अंदर छिपे हुए हैं ताकि उन्हें निशाना ना बनाया जाए लेकिन IDF इस्राइल डिफेंस फोर्स लगातार ऐसे आतंक्यों को धून कर उन्हें निशाना बना रहे हैं और फिलाल इस वर्ल्ट क हम रूटिन में इतना ही ताजा खबरों के लिए देखते रहे हैं क्रैम तक